हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी स्वस्थ और मस्त होंगे, अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं मेरा बहुत ही प्यारा सा फूल खिला हुआ नास्टियम का पौधा है जो साल भर खिलता है और हमें रंग बिरंगे फूल देता है। ये कई कलरों में आता है और इसके बहुत सारे कलर होते हैं दोस्तों और देखने में बहुत ही ज़्यादा एक क्रीपर बेल है और आप इसको हैंग करके भी लगा सकते हैं। तो जो मैंने इसमें fertilizer डाला हुआ है उसी के बारे में बात करती हूँ मैं दोस्तों आज। तो दोस्तों मैंने इसके अंदर जो fertilizer बनाया था वो चाय पत्ती का fertilizer बन डाला हुआ है इसके अंदर जो मैंने बनाया हुआ है वो आप लोगों को देखना है आगे कि मैंने किस तरह से क्या किया है। तो दोस्तों जो इसमें जो चाय का जो fertilizer बनाया है मैंने, उसके फ़ायदे क्या क्या है, उसको किस तरह से अपने जो कि जो हमें हमारे प्लांट को क्या क्या देता है, उसको क्या क्या करना चाहिए, उस उस सब के बारे में आज मैं डिटेल में आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो दोस्तों पहले जो उसका सॉइल मीडिया है इसमें मैंने आप देख सकते हैं इसमें मैंने कोकोपीट मिलाया हुआ है और जो ये नास्टियम का पौधा है उसको सीड से भी ग्रो कर सकते हैं घर में, या आप इसी के सीड रख के अपने पास या ऑनलाइन सीड मंगा सकते हैं और देख सकते हैं इसकी ब्लूमिंग। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं हम जो हम मैंने चाय पत्ती का जो इसमें जो fertilizer बनाया है दोस्तों, चाय पत्ती का जो fertilizer एक home made fertilizer है और जो कि एक ऑर्गेनिक fertilizer है। आप देख सकते हैं किस तरह से मैंने बनाया है। आप चाय की चाय के पानी की मदद से home made fertilizer तैयार कर सकते हैं। दोस्तों चाय का जो पानी है पौधे की को जो बहुत ज़रूरी पोषक तत्व देता है, जिससे कि हमारे पौधे की ग्रोथ बहुत अच्छी होती है। और, और दोस्तों इसके अलावा दोस्तों आप इसमें चाय चावल का पानी और वेजिटेबल पानी भी आप इसके अंदर डाल सकते हैं। और इसके अलावा दोस्तों चाय पत्ती की जो खाद होती है ऑर्गेनिक खाद होती है, सभी को पता है। आप चाहे इसमें चाय की पत्ती को भी सुखाकर, इस्तेमाल की हुई चाय पत्ती को सुखाकर भी डाल सकते हैं। और जो दोस्तों जो चाय पत्ती होती है इसमें क्या होता है, टेनिल टेनिन नामक का एसिड होता है जो पौधों को बीमारियों से लड़ने में क्षमता प्रदान करता है। और इसके अलावा दोस्तों चाय पत्ती की जो खाद होती है वो मिट्टी के पीएच को भी बनाकर रखती हैं। तो दोस्तों इसमें बात करते हैं कि चाय पत्ती में कितने प्रतिशत क्या-क्या पाया जाता है। चाय पत्ती में 4.4 प्रतिशत नाइट्रोजन पाया जाता है और 0.24 प्रतिशत फॉस्फोरस और 0.25 प्रतिशत पोटेशियम होता है दोस्तों। तो दोस्तों चाय पत्ती में बहुत सारे ऐसे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो हमारे प्लांट के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। चाय पत्ती की जो मिट्टी जो खाद होती है दोस्तों वो मिट्टी की संरचना को सुधार कर एरिएशन बढ़ाती हैं। दोस्तों आप सभी को पता है जो चाय पत्ती है वो हमारे प्लांट के लिए कितनी इंपॉर्टेंट होती है। तो दोस्तों इसके नुकसान भी होते हैं चाय पत्ती के। अगर आप ज़्यादा चाय पत्ती दे दोगे तो आपका प्लांट भी ख़राब हो जाएगा, क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी पाई जाती है जो हमारे प्लांट को नुकसानदायक भी होती है। अगर आप ज़्यादा दोगे तो आपका प्लांट क्या होगा, वो ख़राब हो जाएगा। तो जो चाय पत्ती है वो बिल्कुल बिल्कुल बराबर मात्रा में देनी है। आपने देख सकते हो आप एक लीटर पानी में आपने क्या करना है, सौ ग्राम चाय पत्ती वाइल्ड की हुई चाय पत्ती का जो पानी है छान कर वो आपने इसके अंदर डालना है और वो अपने प्लांट में देना है। और ये दोस्तों आप सुबह या शाम को दे सकते हैं और हर पंद्रह दिन के बाद आपने अपने प्लांट को देना है। और पंद्रह दिन के बाद आप देखोगे फिर इसका रिजल्ट आप देख सकते हो कि पत्ते से ज़्यादा आपको फूल नज़र आएंगे आपके प्लांट में।
और थोड़ा ही देना है कि जिस तरह से आप देख सकते हैं मैंने इसमें ज़्यादा डाला हुआ है, इतना ज़्यादा नहीं डालना है आप लोगों ने। तो मैं क्या कर रही हूँ, इसको भी कम ही डाल रही हूँ इसके अंदर। इसके अंदर मैं अभी थोड़ा डाल रही हूँ, ज़्यादा नहीं डालूँगी मैं, क्योंकि इसमें ज़्यादा चाय पत्ती का जो पानी है तो ये ज़्यादा पानी हमारे प्लांट के लिए ख़राब भी हो सकता है। आप इसको फ्रूट्स में भी दे सकते हैं दोस्तों, आप फ्रूट्स में कोई भी फ्रूट्स लगाया हो, आपने स्ट्रॉबेरी लगाई हुई है या फिर घर में आपने जैसे नींबू का पौधा लगाया हो, आप उसमें भी डाल सकते हैं। सॉइल को एसिडिक बनाता है जो चाय का जो fertilizer होता है। कोई भी दोस्तों home made fertilizer वो हमारे प्लांट के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है, होता है। तो आप घर में बनाएं, ऑर्गेनिक fertilizer बनाएं, ना कि डीएपी डालें। डीएपी से तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट इसमें मिलता है हमें ऑर्गेनिक में। तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो यूज़फुल लगी हो तो आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक भी कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए, जिससे आपको आने वाली वीडियो मिलती रहे। Thanks for watching.